हेलो एवरीवन, आज हम डिस्कस करने वाले हैं HAP के प्रीवियस पेपर के बारे में जो कि आपके मेन एग्जामिनेशन में कंडक्ट हो चुके हैं। Welcome to my channel Amar Sayar Academy, this is Himanshu. Let's start today topic. So, uh, जो स्टूडेंट थे, कुछ दिनों पहले मैंने फार्मास्यूटिकल एनालिसिस का पेपर डिस्कस किया था, तो उन्होंने बोला था कि सर अगर आपके पास HAP का पेपर अवेलेबल हो तो प्लीज़ वो शेयर करना। तो उसी पेपर को लेके आ गया हूँ मैं। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप जानते हैं सेक्शन तीन में आपके क्वेश्चन रहते हैं। Section A short answer, section B is long answer and section C is short answer. तो वेरी शॉर्ट आंसर जो है वो सेक्शन ए का रहेगा, जिसमें कि आपके देखिए क्वेश्चन फर्स्ट में फाइव क्वेश्चन पूछे गए हैं। हीमोस्टैटिक्स, एनीमिया क्या है उसके बारे में लिखना है आपको। वेरी शॉर्ट आंसर मतलब मिनिमम ट्वेंटी वर्ड्स इसमें होने चाहिए। R H factor, cardiac output and reticulo endothelial cell के बारे में यह लिखना है आपको। नेक्स्ट आपका आंसर आ जाता है, answer the following question very short, maximum twenty words. इसमें आपको एनाटॉमी एंड physiology के बारे में, फंक्शनल ऑफ क्रेनियल नर्व के बारे में, hypertension, synovial joint and cardiac cycle के बारे में लिखना है। ओके, तो वेरी शॉर्ट आंसर जिसकी, अ, जो वर्ड्स मैक्सिमम जो है ट्वेंटी वर्ड्स इसमें रहेंगे आपके। नेक्स्ट सेक्शन बी की मैं बात करूं, draw the well diagram, label diagram of skin and write down the its function. तो ये दस नंबर का क्वेश्चन है आपका। स्किन के डायग्राम लिखना है आपको, लेबल डायग्राम बनाना है और उसके एक एक पार्ट के फंक्शन के बारे में लिखना है। What is cell, cell क्या है उसके बारे में लिखना है और write down the structure function of cell के बारे में लिखना है। ये भी दस नंबर का क्वेश्चन है। तीन क्वेश्चन है जिसमें से आपको दो अटेंड करने हैं। तीसरा देखिए, what is the peripheral nervous system, explain the structural function and parasympathomimetic nervous system. Parasympathomimetic nervous system के बारे में आपको लिखना है। ये भी दस नंबर का क्वेश्चन है। इन तीनों में से आपको कोई दो अटेंड करने हैं। ओके, तो टोटली आपका जो नंबर है सेवेंटी फाइव नंबर का रहेगा ये, और ट्वेंटी फाइव नंबर आपके कॉलेज से जाते हैं, ओवरऑल हो गए हंड्रेड नंबर। ओके, चलिए तो नेक्स्ट सेक्शन सी की मैं बात करूं। सेक्शन सी में देखिए, answer the any four following the question short answer. The first is regulation of blood pressure, structure function of ear, composition of function and blood, blood, uh, blood के बारे में, कंपोजिशन क्या क्या है, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स उनके बारे में। What are the joint and write down the type of joint movement and articulation. Uh, question number C, six का C, classified tissue, explain the location, function and connective tissue के बारे में बताना है। एंड सेवन नंबर जो क्वेश्चन है उसमें भी शॉर्ट आंसर है, क्या है, uh, चार दे रखे हैं जिसमें से तीन आपको करने हैं। पहला रहेगा आपका write down the mechanism of blood coagulation, तो ब्लड, ब्लड कोगुलेशन के बारे में बताना है आपको। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बी जो है लिम्फेटिक वेसल्स के बारे में बताना है। क्वेश्चन नंबर सी जो है ईसीजी के बारे में बताना है। ये थोड़ा सा पीडीएफ जो है वो सही नहीं है, तो यहाँ पे मैं पढ़ रहा हूँ, आप देख लेना। ईसीजी के बारे में बताना है। नेक्स्ट जो है D, physiology of muscle contraction के बारे में बताना है। ओके, तो ये क्वेश्चन पेपर जो है वो पंद्रह दो दो हज़ार अठारह को कंडक्ट हुआ था। आ, ये R U S S university की हम बात कर रहे हैं, Rajasthan institute of health science का पेपर है, प्रीवियस पेपर 2018 का। नेक्स्ट बात करते हैं जो कि आठ सात दो हज़ार उन्नीस को कंडक्ट हुआ था, B pharm first semester re examination, जुलाई में जो री एग्जामिनेशन होता है, जो बैक के स्टूडेंट है उनके लिए जो पेपर था उनमें से देखिए अपना एम यही है कि ज़्यादा से ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एज पर एग्जामिनेशन अगर हम देखेंगे तो it might be helpful for you that what type of question you face in your examination, कौन कौन से क्वेश्चन जो आप देख सकते हैं अपने एग्जामिनेशन में। तो इसमें पहला देखिए आंसर द फॉलोइंग, थोड़ी सी पीडीएफ सही नहीं है, मैं पढ़ के बता रहा हूँ, आप देख लेना। Answer the following question very short, maximum twenty words. जैसे कि आप जानते हैं सेक्शन फर्स्ट में जो है शॉर्ट आंसर आते हैं जिसमें कि ट्वेंटी वर्ड्स आपको लिखने रहते हैं। वही वापस से क्वेश्चन आ रहा है, haemostatics, sagittal plane, afterload, dorsal part and anastomosis के बारे में आपको लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेकंड में देखिए clotting factor, function of lymphatic system, draw the well diagram of ear and function of sympathetic NS nerve system के बारे में लिखना है। नेक्स्ट बात करते हैं अपन सेक्शन बी की। सेक्शन बी में देखिए थर्ड नंबर क्वेश्चन, तीन क्वेश्चन है, तीन में से दो आपको अटेंड करने हैं, कोई भी दो अटेंड करने हैं। ओके, तो इनमें कौन कौन से रहेंगे? First discuss in detail about the discuss sorry discuss in detail about the right circle of, also draw the well diagram of heart. तो हार्ट के डायग्राम uh, के बारे में बताना है आपको एंड कार्डियक सर्कल के बारे में आपको बताना है। Write down the tissue and classify the discuss the nerve tissue detail. ठीक है, व्हाट इज द टिश्यू इसके बारे में लिखना है, फिर जो नर्व टिश्यू जो है उनके बारे में आपको कंसर्न लिखना है। ये लॉन्ग आंसर है तो आपको दस नंबर के हिसाब से उसको लिखना पड़ेगा। Discuss about various type of bone and write down the various type of joint. देखिए ऐसा भी क्वेश्चन बन सकता है बोन और जॉइंट के लिए। नेक्स्ट सेक्शन सी जो है क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करते हैं, जनरल प्रिंसिपल ऑफ, थोड़ा सा अच्छे से पढ़ा ही नहीं जा रहा, पढ़ा नहीं जा रहा है ये। तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं अपन, the structure of functional of skin के बारे में, डिस्कस द ब्लड ग्रुप के बारे में, R H factor, discuss the physiology of muscle contraction and discuss about the process of haemolysis, haemolysis के बारे में बताना है आपको। नेक्स्ट सेवन नंबर क्वेश्चन पे बात करते हैं अपन, explain the physiology of hearing, सुनने की जो प्रक्रिया है उसके बारे में बताना है, function of spinal curve, Spinal cord के बारे में बताना है। Write down the anatomy and physiology of nose. And next question is discuss about the arrhythmia. Arrhythmia क्या है, हार्ट की जो डिजीज है उसके बारे में आपको डिस्कस करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पेपर पे चलते हैं। ये पेपर थोड़ा ढंग का दिख रहा है, आ, इसकी पीडीएफ सही नहीं थी। तो ये 29/1/2019 को कंडक्ट हुआ है, B Pharma first semester and semester examination जुलाई सॉरी जनवरी 2019 HAP। क्या क्या है देखिए क्वेश्चन में। Section A, very short answer, answer the following question of very short, maximum 20 words limit. First जो है ह्यूमन सेल के बारे में बताना है, tissue, blood pressure, anaemia and ECG के बारे में लिखना है आपको। 20 वर्ड्स में शॉर्ट आंसर में लिखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2 में देखते हैं, what is the synaptic cleft, what is the joint disorder, what do you mean by the endocrine gland and write the role of the lymphatic system के बारे में आपको बताना है। Give the scope of anatomy, ये भी आपके, अ, शॉर्ट आंसर में रहेगा। सेक्शन बी की तरफ चलते हैं, जिसमें कि लॉन्ग आंसर आपको फेस करने पड़ेंगे, जिसमें कि कोई 3 क्वेश्चन आएंगे जिसमें से आपको 2 अटेंड करने हैं। तो कौन कौन सा है, थर्ड नंबर क्वेश्चन देखिए, give difference between type of tissue, explain the structure of functional epithelial tissue के बारे में बताना है। Question number 4, describe the physiology of muscle contraction of neat diagram, ठीक है, नीट एंड क्लीन डायग्राम बताना आपको मसल कंट्रक्शन के बारे में। Next, the illuminate the different type of joint, describe the function of joint with example. कुछ सेक्शन सी के बारे में देखते हैं, answer the any 4 following short answer, give the function of the synaptic nerve system, explain the structure of function of blood vessels, what do you understand by the cranial, cranial nerve, cranial nerve जो है आपकी उसके बारे में आपको बताना है, उसके एक्सप्लेनेशन पूरा देना है। Okay, what about different the sense organ जितने भी उसके बारे में बताना। और नेक्स्ट क्वेश्चन जो है आपका E, describe mechanism of blood coagulation के बारे में बताना है। नेक्स्ट बात करते हैं, answer the any 3 of following question in short answer. कौन कौन से हैं देखिए, write the describe sorry disorder of blood, describe the cause of heart disease, give the significance of RH factor and discuss the extracellular signal के बारे में बताना है। तो ये कुछ, अ, 3 क्वेश्चन पेपर थे जो कि प्रीवियस एग्जामिनेशन में आ चुके हैं for B pharma first year, okay first sem, sorry B pharma first semester HAP subject का, ओके HAP सब्जेक्ट का। तो, अ, जैसे कि आप जानते हैं सब्जेक्ट, मेरा जो सब्जेक्ट है वो फार्मास्यूटिकल एनालिसिस है, तो उसके बारे में हम टॉपिक, अ, थ्योरेटिकल डिस्कस कर रहे हैं, एक्सपेरिमेंट रिलेटेड डिस्कस कर रहे हैं। उसके रिलेटेड कोई भी आपको कंफ्यूजन है तो आप मेरे प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हैं। बट स्टूडेंट की डिमांड थी कि सर अगर प्रीवियस पेपर, अ, HAP का अवेलेबल हो जाता तो अच्छा रहता, तो वो भी मैंने डिस्कस कर दिया है। Okay, so thank you so much for watching, keep watching, keep supporting.